हलो दोस्तों पेटियम फोर बिजनिस एप से रिलेटेट दुखानदार भाई और बिजनिसमें के लिए बहुत वड़ी समस्या रहती है कि जब वो दुखान पे अपने बिजनिस प्लेस पे नहीं होते हैं तो उनके जो भी ट्रांजक्शन आते हैं पेटियम आता है उनके एप पर तो उसको दुखान पे रहने वाले बिजनिस प्लेस पे जो भी केसियर और मेनेजर हैं वो कैसे चेक करें तो इसके लिए एक ओप्शन आता है पैटियम फोर बिजनिस एप में वहां जाकर वो लोग केसियर और मेनेजर को एड़ कर सकते हैं वहां पे एक रीड ओनली का तो भी उप्शन आता है इससे क्या होगा कि यह दि दुखान दार या बिजनिसमेन बिजनिस प्लेस पे नहीं है तो भी बिजनिस पे जो भी रहेगा वह उस ट्रांसेक्शन को चेक कर पाएगा तो चलिए देखते हैं इसके लिए सबसे पहले business app खोलना होगा और business app के उपपर की तिरब जो तीन line है उन पर click करना होगा जो profile के साथ है अब जाके हमें manage users पर click करना होगा manage users में हमारे पास option आएगा add stop का add stop के लिए जैसे हम proceed पर click करते हैं हमारे पास add stop पर click करते ही हमें authentication करना होगा कि हाँ यह हम ही कर रहे हैं तो इसके लिए थंबी presence ही होगा अब यहां पर हम add कर सकते cashier admin read only read only में सिर्फ अगले जो भी user रहेगा उसको सिर्फ पढ़ने का और जो transition आया उसको देखने का ही right होगा cashier यह हम किसी को appoint करते हैं इसके अंदर तो वो उस transaction को देख सकता है और यह ज्यादा amount आगया गलत amount आगया तो उसको refund भी करने का right उसको रहेगा और admin co-owner बनाएंगे तो उसको सारे rights रहेंगे देखने के transaction वगरा है और refund वगरा के related जो भी rights रहेंगे वो सब कुछ रहेंगे और read only वाला सिर्फ उसको सिर्फ देख सकेगा transaction को तो इसके लिए जब हमें किसी को appoint करना होगा तो access जो भी हमें उस cashier manager या staff को देना होगा तो उसको select करना होगा like हमें read only का access देना है तो हमें read only select करके next वे click करना है यहाँ पे उसका नाम और mobile number डालेंगे जैसे हम mobile number डालेंगे अपनी staff का तो add user करेंगे तो उस staff के mobile पे message जाएगा link जाएगा और इस आपको उस link पे click करके accept करना होगा कि हाँ वो user add होना चाहता है उस paytm for business app में जैसे जैसे वो इस पी accept करेगा और उसके बाद paytm for business app में login करेगा तो आपका paytm for business app उसके phone में login हो जाएगा और वो सारे transaction देख पाएगा इससे यह फायदा होगा कि कोई business का कोई transaction ऐसा है कि गलत नहीं जाएगा आपको सारे transaction केसियर को वहाँ पर पता चल जाएगा इसलिए कोई नुकसान होने की chance नहीं है कई बार ऐसे होता है कि transaction होता नहीं है और customer चला जाता है तो staff उस चीज़ को confirm कर वहीं पर customer की सामने ही confirm कर लेगा और आपका कोई नुकसान नहीं होगा यह paytm for business का staff एट करने का बहुत ही बढ़ी option है तो ऐसे और भी मज़िदार facts को जानने के लिए बने रही है हमार चैनल पर और subscribe करना ना भूले कर दो वह बहुत है